बीतेक उस दिनों से देश में सुरक्षा को लेकर बार बार चूक होती नजरा रही है कुछी दिनों पहले देश ने एक जाबाद सीडियेस को खो दिया जिससे देश भर में गम का महौल था वही अब एक बड़ी खबर ने लोगों को और भी गम गीन कर दिया है एक और जहां परधान मंतरी नरेंद्र मोदी काशिवी स्वनात में गंगा आरती कर रहे थी वही देश का ताज कहे जाने वाला कश्मीर आतंकी हमले का एक बार फिर शिकार हो गया और दोवारा से चोट हमारे सुरक्षा कर्मियों पर की गई एक बार फिर से हमारे सुरक्षा बलो पर आतंकीयों ने हमला बोल दिया है ये छती बेहद दुखद पुर्ण है दरसल जमुकस्मीर में सिर्नगर के पंथ चोग इलाके में आज शाम सुरक्षा बलो पर आतंकीयों ने हमला कर दिया फारें की इस घटा में 14 जवान घायल हो गए जिन में पांच की हालात बेहद गंभीर बताई जा रही है जबकि तीन सुरक्षा कर्मि शहीद हो गए जमुकस्मीर की नौमी वटालियन शहस्तर पुलिस बस पर ये हमला हुआ है इस हमले के बाद से राज के लोगों में खौफ का मंजर दिख रहा है ताजा जानकारी के नुसार सभी घायलों को पालस के अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराये गया है सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके को घेर कर सर्च ओपरेशन शुरू कर दिया है इसे पहले आज ही सिरिनगर के रंगरेथ हिलाके में हुई मुट भेड में सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को मार गिराया दरसल सुरक्षा बलों को सुचना मिली थी कि सिरिनगर के रंगरेथ में आतंकियों के मौजूत की देखी गई है इसके बाद सर्च ओपरेशन चलाये गया जहां खुद को घिरता देख आतंकियों ने सुरक्षा बलो पर फायरिंग कर दी और जवाब में दहश्रत गर्द मारे गया मालुम हो कि जमुकस्मीर में सुरक्षा बलो ने आतंकियों के खिलाफ मुहीम छेड रखी है रविवार को ही जमुकस्मीर के पुलवामा जीले के अमंती पोरा में सुरक्षा बलो और आतंकियों के बीच मुट भेड हुई इस मुट भेड में सुरक्षा बलो ने एक आतंकी को डेहर कर दिया मारगाया आतंकी समीर अहमद जैश मुहम्मद से जुड़ा हुआ था वहीं शनिबार को आतंकीयों के हमले में दो पुलिस कर्मी शहीद हो गए थे आतंकीयोंने कायराना हरकत करते हुए बांदी पोरा के गुलशन चौक इलाके में पुलिस पार्टी को निशाना बनाया इस हमले में मुहमद सुल्तान और फोयाज जहमत नाम के दो पुलिस कर्मी बोरी तरह गायल हो गए इलास के लिए उन्हें अस्पताल में भरती कराए गया जहां उन्होंने दम तोड़ दिया